जी नमस्कार, हम लोग देख रहे थे complex number में, तो अभी हम लोग बात कर रहे थे हाइपरबोलिक का, तो ये दो इंटीग्रेशन को बहुत आसान से आपने कर चुका है। तो अभी इसके हम लोग आगे थोड़ा सा और बात कर लेते हैं, तो फिर हम लोग जो है आगे बात करेंगे। तो अभी हम लोग देखेंगे कि तीन बेसिक फॉर्मूला जो ट्रिग्नोमेट्री में आप पढ़े थे कि sine square theta cos square theta is equal to one, ये हाइपरबोलिक में हो जाएगा hyperbolic cos square x hyperbolic sine square x equal to one, क्योंकि आपका इसमें आई वाला जो होता है I sine hyperbolic x, I के साथ टेन भी होता है और आई के साथ कॉट भी होता है, आई के साथ कॉसेक होता है, और दो शख्स के साथ नहीं होता है, ये होता है कॉस हाइपरबोलिक एक्स और सेक हाइपरबोलिक एक्स के साथ नहीं होता है। तो इसमें आपको मानने की जो तरीका था वह hyperbolic cos square x equal to one plus sine hyperbolic x, और दूसरा hyperbolic sine square x equal to cos hyperbolic x minus one. यह दो आपकी बात यहां पर थी। अब हम बात करेंगे इंटीग्रेशन का, तो यहां पर इंटीग्रेशन और one plus x square plus a square d x, यानी एक्स बराबर हाइपरबोलिक साइन एक्स को मानेंगे, differentiation x with respect to a, a का ए कॉस हाइपरबोलिक एक्स हो जाएगा। यानी यहां पर अब इसको रख देंगे तो a square sine hyperbolic x और ए स्क्वायर यहां डी एक्स है। अब वन बाई ए बाहर हो गया और यहां पर sine hyperbolic x plus one और यहां पर आप थीटा मान लें, ये भी थीटा हो जाएगा। तो यहां ए कॉस हाइपरबोलिक थीटा और डी थीटा, ए से ए कट जाएगा, ए भी वाला इससे कट जाएगा, यहां पर डी थीटा आ जाएगा, यानी थीटा, यानी इसको आप लिख सकते हो एक्स बाई ए और साइन हाइपरबोलिक थीटा, यानी theta is equal to hyperbolic x by a. यह बात, यही बात जो है पिछले पेज में हम समझाया है यहां इंटीग्रेशन के बारे में। यह बात तुम्हारे पास क्लियर हो जाएगा। अब तुम्हारे पास हम लोग इसके आगे हम बात करते हैं तो यह बात तुम्हारे पास क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन पर हम लोग काम करेंगे तो क्वेश्चन ने देखा जाए, यहां पर क्वेश्चन तुम्हारे पास जो है ये क्वेश्चन को हम लोग कर रहे थे। अब ये क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, इसी पर हम लोग इतना विचार कर दिए थे। तो यहां पर लोकस निकालना है, z माइनस वन का होल स्क्वायर, z प्लस वन का होल स्क्वायर, यानी x square plus y square two x y लगा देंगे, ये फॉर्मूला आ जाएगा। Z बराबर x प्लस वाई है, z स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा, रियल पार्ट निकाल देंगे तो ये स्ट्रेट लाइन का हो गया। अब z square is equal to z conjugate है, यानी x बराबर y है और x y दोनों जीरो है, तो यहां पर हम कह सकते हैं कि प्योरली रियल है और प्योरली इमेजिनरी है, तभी यह होगा। अब यहां पर देखो तुम्हारे पास question among the complex number z minus twenty five minus fifteen, यानी यहां पर एक सर्किल तुम्हारा पास बन रहा है और ये जीरो कॉमा टू ट्वेंटी फाइव पे और पंद्रह रेडियस लेकर के एक सर्किल खींचा गया। अब यहां से ये और ये तो टेंजेंट है। अब तुम्हारे पास जो प्रश्न पूछा जा रहा है कि प्रश्न क्या है, यानी थीटा पूछ रहा है, यहां से इस पर ये वाला थीटा पूछ रहा है, तो थीटा की वैल्यू आराम से निकल जाएगा। तो यहां पर पच्चीस पंद्रह यहां पर हल करेंगे तो जीरो कॉमा चालीस हो जाएगा। इसमें तुम्हारे पास पच्चीस के स्क्वायर में से पंद्रह के स्क्वायर चलेंगे बीस हो जाएंगे, और ये वाला पच्चीस है तुम्हारे पास साइन थीटा का वैल्यू निकल गया, साइन थीटा का वैल्यू निकल गया तो टेन थीटा का निकल जाएगा। यानी अब तुम्हारे पास यह बात तुम्हारा क्लियर है।
अब तुम्हारे पास दूसरी अगर हम बात करें तो जेड क्यू क्या होगा, अब यहाँ पर वैल्यू रख दोगे तो तुम्हारे पास बारह माइनस सोलह आई हो गया, इसको तुम सॉल्व कर दोगे हो जाएगा। अब यहाँ पर लिस्ट निकल जाएगा, जेडी क्या होगा तो टेन आई हो जाएगा, जेड जी क्या हो जाएगा तो हो जाएगा। Express the following complex number polar and exponential form, इसका हम अभी एंगल निकालना सिखाए थे, इसका भी निकालना सिखाए थे, तुम्हारे पास हो जाएगा। अगला तुम्हारा है यह क्वेश्चन देखो अच्छा है, x n is equal to cos जो है pi to the power two n और i sine pi to the power two n, x one x two जो है आपका ये है। तो यहाँ पर हम इसको हल करेंगे तो वन इंटू यहाँ पर एक्सपोनेंशियल का जो पावर है वो लिख देंगे, ये इंफिनिटी तक जा रहा है, ये भी तुम्हारा इंफिनिटी, ये भी तुम्हारा इंफिनिटी, फार्मूला लगा देंगे तो पाई हो जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो और साइन पाई की वैल्यू माइनस वन होता है, तुम्हारे काम हो जाएगा। अब find the distance between two value का निकालना है, यहाँ पर टू प्लस थ्री आई है और यहाँ पर सेवन माइनस नाइन आई है, घटाओगे तो माइनस फाइव, यहाँ पर बारह आई, अब इसकी डिस्टेंस निकल जाएगा तो यहाँ पर माइनस पांच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर, यानी यहाँ पर हल करोगे तो पच्चीस और एक सौ चौवालीस, एक सौ उनहत्तर और एक सौ उनहत्तर की वैल्यू तेरह आ जाएगा। अब फाइंड द लोकस निकालना है इसका, तो सर्कल का होगा कैसे, यहाँ पर सेंटर हो जाएगा टू कॉमा थ्री और रेडियस ये हो जाएगा, ये आपका सेंटर का फॉर्मूला हो जाएगा, सर्किल का हो जाएगा। अब जेड जेड कंजुगेट का स्क्वायर क्या को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पर जेड का जेड स्क्वायर है और यहाँ पर जेड कंजुगेट का स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पर y square two x y और यहाँ पर x square minus y square minus two x y. अब यहाँ पर वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, और यहाँ पर भी तुम्हारे पास तुम्हारा जो है ये तुम्हारा आ जाएगा। अब इतना इक्वल टू टू है, यानी कुछ नहीं, हाँ एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर नहीं कटेगा, सॉरी, तो two x square two y square, ये वाला से ये वाला कट गया, बराबर टू, टू से टू कट जाएगा, यानी हाइपरबोला, हाइपरबोला में रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होगा, यानी इसका जवाब तुम्हारे पास रेक्टेंगुलर हाइपरबोला हो गया। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पोलर फॉर्म एक्सपोनेंशियल फॉर्म में करना है, तो यहाँ पर तुम्हारे पास आराम से कर दोगे तो यहाँ पर टू इसकी रेडियस दो दूनी चार, चार चार आठ, यानी टू रूट टू हो जाएगा, और टू बटे टू करेगा तो वन हो गया, सेकंड घर में हो जाएगा, तो कॉस थ्री पाई बाई फोर और आई साइन यहाँ थ्री पाई बाई फोर हो जाएगा। इसी ढंग से इसका निकाल दोगे आराम से निकल जाएगा। Complex number z minus one अब तुम्हारे पास जो वैल्यू है यहाँ z माइनस आई का मॉड, यहाँ z प्लस वन का मॉड is equal to one है, तो यह z को किसको सेटिस्फाई करेगा, यानी x प्लस यहाँ i y माइनस आई है और यहाँ x plus i y plus one है, यानी यहाँ पर हम कह सकते हैं कि x square y minus one का स्क्वायर का root under x plus one के होल स्क्वायर और वाई स्क्वायर के बराबर है। तो यहाँ एक्स स्क्वायर, यहाँ y square minus two y plus one, यहाँ x square two x plus one y square, y square से वाई स्क्वायर कट गया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया। अब तुम्हारे पास ये वन से भी वन कट गया। अब तुम्हारे पास क्या आ गया कि टू एक्स और यहाँ पर टू वाई हो गया बराबर जीरो, यानी x minus y equal to zero. अब तुम्हारे पास अगला क्वेश्चन कह रहा है कि sketch the locus of complex number, यहां पर तुम्हारा निकालना है। आओ देखते हैं लॉग मॉड जेड, यहां पर cos one greater than equal than यहाँ लॉग यहाँ जेड माइनस वन और यहाँ पर कॉस वन। ये कॉस वन वन से छोटा होगा तो सबसे पहले तो हम लॉग का ग्राफ खींच देंगे। तो लॉग का ग्राफ वन से छोटा के लिए स्ट्रिक्टली डिक्रीज करेगा, यह बात आपका क्लियर है। तो यहाँ स्ट्रिक्टली डिक्रीज करेगा तो जैसे जैसे यहाँ पर मान होगा, यानी यहाँ पर मोड जेड ये बड़ा या बराबर हो जाएगा जेड माइनस वन का। अब यहाँ x square plus y square, यहाँ इसको हल करोगे तो x square two x plus यहाँ वन और यहाँ, अ, वाई स्क्वायर, ये कट जाएगा, x square x square cut जाएगा, यानी यहाँ जीरो और तुमको टू एक्स प्लस वन हो जाएगा, यानी टू एक्स प्लस वन आए यहाँ ये ऐसे है। अब ये वाला यानी टू एक्स इक्वल टू यहाँ माइनस वन, यानी एक्स बराबर माइनस वन बाई टू आपका ये आ जाएगा। अगला प्रश्न है कि एनी complex number जेड और प्लस मिनिमम वैल्यू इसकी निकालनी है z minus z minus two i का।
यानी मिनिमम वैल्यू, मिनिमम वैल्यू निकालना है तो हम दोनों को जोड़ सकते हैं, तो दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर जेड यानी टू जेड और माइनस टू आई हो जाएगा। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे तो तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, तुम, तुम्हारे पास कि यहाँ टू और एक्स प्लस आई वाई और यहाँ पर इसको हम लोग two Z minus two I two बाहर निकाल देंगे तो जेड माइनस वन हो जाएगा। अगला तुम्हारे पास कह रहा है कि जेड आई जेड और वन कोलिनियर है तो जेड का लोकस निकालना है, तो यहाँ पर तुम्हारे पास आराम से निकाल सकते हो हाफ और यहाँ एक्स वाई, यहाँ पर हम लोग माइनस आई जेड है तो माइनस एक्स माइनस वाई लिख सकते हो, one comma zero x y repeat कर देगा, तुम्हारे पास आ जाएगा। Important property of conjugate number, तो ये फॉर्मूला तुमको ऑलरेडी पहले से पता है, गाड़ी को आगे बढ़ा सकते हो। यहां पर तुम्हारे पास इंपॉर्टेंट फॉर्मूला मॉडुलस का है, तो अभी तुमको मॉडुलस के भी प्रॉपर्टी बताए थे, यह तुम्हारे पास ट्रायंगल इनइक्वालिटी से लेकर सारा चीज। अब एम्पलीट्यूड की अगर हम बात करें तो यहाँ जेड वन जेड टू का हम बात करेंगे तो यहाँ पर तुम्हारे पास क्या हो जाएगा कि ये तुम्हारे पास ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, और ये वैल्यू माइनस पाई से पाई बाई करने के लिए के का वैल्यू हमें चूज करना पड़ेगा। अब ये क्वेश्चन को तुम आराम से बना सकते हो। कैसे बना सकते हो, एम्पलीट्यूड की फॉर्मूला लगा करके, इसके एम्पलीट्यूड, इसके एम्पलीट्यूड और टू के पाई यहाँ पर वैल्यू रख देंगे। यहाँ पर वैल्यू लाने के लिए टू का पाई करने के लिए के का वैल्यू क्या होना चाहिए, ज्यादा हो गया तो क्या, इसका ये भी तुम तरीका कर सकते हो कि फर्स्ट घर में थीटा, सेकेंड में पाई माइनस थीटा, यहाँ माइनस पाई प्लस थीटा और माइनस थीटा का इस्तेमाल कर सकते हो। अब तुम्हारे पास अगला जो तुम्हारे पास पड़ाव है वह तुम्हारे पास इसी ढंग से शो करते चला जाएगा। अब इस टाइप के यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे कि जेड माइनस आई और ये तो क्या होगा, यहाँ पर ये सिंपल से काम करेंगे कि एक्स स्क्वायर और वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, नीचे हल करेंगे तो x square y plus one का whole square equal to one है। एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर तो कट जाएंगे, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर कट जाएंगे, तो यानी फोर वाई इजकल टू तुम्हारा जीरो हो जाएंगे, यानी वाई जीरो हो जाएगा, यानी एक्स एक्सिस पर चला जाएगा। अगला तुम्हारे पास क्या है कि जेड वन जेड टू का whole square equal to mod Z one Z two है, यानी जेड वन जेड टू का वैल्यू आपका जीरो है। यानी इस केस में तुम्हारे पास ये बात को करना है, तो यानी थीटा की वैल्यू ये तभी हो जा सकता है जब पाई बाई टू हो या माइनस पाई बाई टू हो, यानी एंगल इसका आराम से निकल जाएगा, यानी यह तुम्हारे पास सोचने में कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। तो ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, यह बात तुम्हारे पास जो है आपको करने आ चुका है। क्योंकि R one square two R two square two R one R two cos theta minus cos theta two, तो ये वाला वैल्यू तुमको जीरो लाने के लिए ये वाला वैल्यू तुम्हारे पास जीरो होना चाहिए, तभी यहाँ पर परपेंडिकुलर होगा।
अब तुम्हारे पास अगली प्रश्न तुम्हारे पास जो है ये पर क्वेश्चन है कि Z one Z two two complex number है और Z one minus two Z two और two Z one minus Z two unimodular कह रहा है, तो इसकी हम वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो तुम्हारा वैल्यू आ जाएगा। अब लोकस ऑफ complex number की हम बात करें और जेड का आर्गन डायग्राम में तो सेटिस्फाई कैसे कर रहा है, यह चीज को तुम्हारे पास कर रहा है लॉग हाफ, यानी ये वाला स्ट्रिक्टली डिक्रीजमेंट में है। अब तुम्हारे पास ये कह रहा है तो यह वाला वैल्यू ग्रेटर देन, तो ये वाला हम लोग को यहाँ पर आ जाएगा हाफ का। अब इसको तुम लोग सॉल्व कर दोगे, लॉग चूंकि डिक्रीज कर रहा है इसलिए ऐसा हुआ। तो यहाँ पर तुम्हारे पास टू से मल्टीप्लाई हो गया, चार दूनी आठ हो गया, इसको सॉल्व कर देंगे, जेड माइनस वन यहाँ दस आ गया, तो यह जो है आपका ट्रायंगल जो सर्किल के बाहर हो जाएगा, यानी ये एक्सटर्नल आ जाएगा। यह बात तुम्हारे पास क्लियर है। अब ये वाला बात को तुमको हमने कहा था तो रूट फाइव प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पर सिंपल सी लॉजिक लगा करके अब तुम्हारे पास ये भी क्लियर हो गया है। अगला तुम्हारे पास कह रहा है कि शेडेड रीजन गिवन बाय, यह शेडेड रीजन को आपको बताना है कि ये बीएससी क्या सा रीजन को कर रहा है इंडिकेट, यह बात को तुमको जानना है। तो यहाँ पर तुम्हारे पास देखो ए बी की वैल्यू क्या है, तो चार दो छह है, और यहाँ पर one plus three root three I है, one plus three root three I है, ये वाला वैल्यू तुमको दिया हुआ है। अब यहाँ पर तुम्हारे पास इसकी सॉल्व करोगे तो तुम्हारे पास माइनस टू से यहाँ पर जोड़ दोगे कॉस थीटा लगा करके तो three plus three root three I हो जाएगा, और यहाँ पर इसको सॉल्व कर दोगे तो ये आ जाएगा। अब तुम्हारे पास ये एंगल तुम्हारे पास आ गया कि यहाँ जो एंगल है वह आपका एंगल क्या है, यह बात को क्लियर हो गया। अब ये वाला वैल्यू उससे ज्यादा दे रहा है, चूंकि इधर वाला पार्ट देता तो ये होता, ये ज्यादा दे रहा है, और आर्गुमेंट की वैल्यू जीरो से बड़ा है और पाई बाई थ्री से छोटा है, इस शेडेड पोर्शन देख करके तुम आराम से बना सकते हो। अब हमला हमारा जो क्वेश्चन है कि कंजुगेट और मॉडुलस आर्गुमेंट से तुम्हारे पास यह क्वेश्चन बताना है कि यहाँ पर जेड का क्यू और z mod is equal to zero है। अब तुम्हारे पास find the number of solution की बात कर रहा है, तो यहां पर जेड क्यू बराबर माइनस जेड का कंजुगेट है, यह बात भी तुम्हारे पास क्लियर है। अब इस बात को तुम्हारे पास क्लियर है। अब देखोगे तुम्हारे पास क्या करोगे कि तुम्हारे आसान से बन जाए, तो यहां पर आसान से बनाने के लिए तुमको जेड बराबर ऐसा मानना है, अगर सपोज करो आई मान लिया, तो यहां पर आई का क्यू प्लस अब आई का कंजुगेट करेगा तो प्लस आई हो जाएगा, यानी जो माना है उसको कंजुगेट करना है तो आपने आई माना है तो माइनस आई हो जाएगा। अब इतना बराबर जीरो कह रहे हैं कि माइनस आई क्यू हो जाएगा, तो यह बात तुम्हारे पास है। तो अब जेड क्यू का हम बात करते हैं ऐसे, यहाँ एक्स प्लस आई वाई है, जेड का क्यू है, यहाँ अब इसको हल कर दो तो x cube y cube three x square i y और three x y square, Z conjugate कह रहा है यहाँ पर, तो x minus x minus i y, पहले तो एक्स प्लस आई वाई हो जाएगा। अब रियल पार्ट रियल पार्ट का इक्वल हो जाएगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट का एक ये आएगा, दूसरा अब इससे एक्स वाई का वैल्यू निकल जाएगा कि कितना संभव है, वो जितना संभव होगा वो आपका आंसर हो जाएगा। आराम से निकाल दोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न तुम्हारे पास कह रहा है कि जीरो से यह बड़ा है, मॉड जेड का वैल्यू ए है, तो इसकी रियल पार्ट निकालना है। ए का वैल्यू और ये मॉड जे है तो इसकी वैल्यू आराम से निकाल दोगे। अब Z one Z two two complex number है such that Z one plus Z two equal to mod Z one plus mod Z two है, यह दोनों बराबर हो रहा है, बराबर हो रहा है, इसका डिफरेंस आपका ऐसे नहीं, ये ऐसे जा रहा है, तभी ये बराबर होगा। तो उस समय यह एंगल जो होगा जीरो डिग्री का हो जाएगा। माइनस पाई से पाई बाई टू तक आर्गुमेंट जेड है तो उसका कंजुगेट करोगे तो कैसे होगा, ये भी आराम से हो जाएगा। यहां पर तुम्हारे पास ये माइनस में जा रहा है एंगल, यानी यह एंगल तुम्हारा इस घर में है, तो इसकी कंजुगेट करोगे तो इसकी कंजुगेट ये हो जाएगा, माइनस लगा के कंजुगेट करोगे तो ये हो जाएगा। अब जब ratio of one by Z one plus Z purely अगर इमेजिनरी नंबर है तो यहां पर मॉड जेड का वैल्यू निकालना है। अगर प्योरली इमेजिनरी नंबर है इसका मतलब रियल पार्ट आपका जीरो हो रहा है, यानी इसका पहले हम लोग वन और एक्स प्लस आई वाई मान लेंगे, one I x plus I Y. अब इसकी रेशनलाइज हम कर देंगे ना, तो रेशनलाइज करके ऊपर कर देंगे। अब यहां which of the following is not correct, कौन इसमें करेक्ट है कौन नहीं करेक्ट है। मॉड जेड का वैल्यू जीरो से बड़ा होता है, सही है। Mod Z real Z, mod Z imaginary Z, यहां पर ये वाला बात हो जाएगा। अब इसकी आर्गुमेंट की वैल्यू निकालना है तो ऊपर वाला वन बाई रूट थ्री है और नीचे रूट थ्री माइनस वन है। अब फोर एन फोर एन अब पहले हम बात कर लेंगे तो यहां पर तुम्हारे पास क्या हो जाएगा कि ए वाला के वैल्यू पाई बाई सिक्स हो गया और ए वाला तुम्हारे पास जो है माइनस माइनस ऊपर जाके प्लस हो जाएगा, तो ये वाला आ जाएगा। अब तुम्हारे पास फोर एन फोर एन यहाँ पर जो है ये तो pi by three pi pi by three तो पाई बाई टू हो जाएगा। फोर एन से मल्टीप्लाई कर दिया तो यानी टू एन पाई हो जाएगा, इसकी वैल्यू निकल जाएगा। अब हम वर्टिकल जो है vectorial representation of complex number की बात करेंगे तो यहाँ ओपी जेड है, ओपी जेड है, इसको हम लोग सॉल्व कर दें। अब आया नेक्स्ट वाली बात। अब तुम्हारे पास जो है यहाँ पर रोटेशनल थ्योरम के बारे में बात किए थे, तो तुम्हारे पास जेड बराबर आर एक्सपोनेंशियल थी, जेड वन ये हो गया, जेड टू ये हो गया, वैल्यू निकालना आ गया। तो यानी यहां से यहां तक बीच में होगा तो सर्किल का आपका जो है मेजर आर्क दिखेगा और ये वाला बीच में होगा तो माइनर आर्क दिखेगा। अब यहाँ Z one Z two Z three की हम बात करें तो ये इमेजिनरी की बात होगी। अब हम डिमोइवर्स थ्योरम लगा देंगे, तो डिमोइवर्स थ्योरम लगा देंगे, तुम्हारे पास हो जाएगा। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन को आराम से तुम पहले कर लोगे तो ये वाला क्वेश्चन तुम्हारे पास क्या है, यह बात को तुम सीखो कि complex number Z one Z two Z three are vertex ABC isosceles right angle triangle है, यानी ए ए बराबर है, तो तुमको कोई कोऑर्डिनेट निकालने की बात करें तो पाई हो जाएगा, इसको सॉल्व कर दोगे आ जाएगा।
अगला इसी ढंग से तुम्हारे पास Z one Z two Z three उसको टर्मोलॉजी में लिखना है तो आराम से तुम लिख सकते हो। यहाँ पर ये वैल्यू को लिखना है, ये भी वैल्यू को लिख सकते हो। तो आप यहाँ पर Creators Super30 चैनल को आप देख रहे हैं। अगला प्रश्न तुम्हारे पास ये है कि यहाँ पर cos alpha cos beta cos gamma equal to zero है, sine alpha sine beta sine gamma equal to zero है। इसकी वैल्यू को करना है, यहाँ तक तुम पहले कर लो, तब फिर तुमसे जो है इस पर हम बातचीत करेंगे। तो आइए इस पर फिर हम लोग बातचीत करते हैं। अभी आपको जो है यहाँ तक ही ये बात को हम लोग करेंगे, इसके आगे फिर हम लोग बातचीत करेंगे। अभी आपको ये वाला जैसे बात है, आइए लेकिन बात कर रहे हैं तो हम लोग कर लेते हैं। तो इजी इजी कैसे होगा, चलो हम लोग कर लेते हैं। ये बात तुम्हारे पास आ गया, Z R exponential I theta, अब इसकी हम लोग सॉल्व कर देगा। तुमको यहाँ पर प्रूव करना है sine cube theta is equal to three four sine theta one by four sine three theta. हाँ हाँ, तो यहाँ पर साइन क्यू थीटा को exponential I theta exponential I theta by two I का होल क्यू लिख सकते। अब इसको हम A cube plus B cube के फॉर्मूला पर तोड़ दें तो नीचे वाले को एट आई लिखोगे। तो यहाँ exponential I three theta three exponential I theta minus exponential minus three I theta. अब चूंकि उसी फॉर्मेट में फॉर्मूला लिखना है तो उसी फॉर्मेट में लिखो, तो ये दोनों फॉर्मूला आ जाएगा, ये इसके साथ आ जाएगा, तुम्हारे पास हो जाएगा। इसी ढंग से तुम्हारे पास नेक्स्ट वाला कह रहा है साइन फाइव थीटा और साइन थीटा, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो यहां पर तुम्हारे पास इसको हम सॉल्व करेंगे तो पहले साइन फाइव थीटा का हम वैल्यू निकाल दें, ये ज्यादा अच्छा होगा। तो यहां पर नीचे भी साइन थीटा है, यह बात तुमको लिखने की जरूरत है। तो exponential I theta exponential minus I theta और यहाँ पर टू आई का whole power five, binomial expand कर देंगे और तुम्हारे पास आ जाएगा।
इस ढंग से बाइनोमियल एक्सपेंड कर देंगे तो ए के पावर फाइव बी के power five A minus B, तो ये वाला फॉर्मूला आ जाएगा। और इस फॉर्मूला को तुम सॉल्व कर दोगे तो तुम्हारे पास काम हो जाएगा। तो आपको कैसे करना है यह बात तुम्हारा क्लियर हो गया। यानी कोई भी फॉर्मूला रहेगा तो आराम से बना सकते हो। आइए हम लोग देखते हैं कि फॉर्मूला को कैसे कर सकते हैं। तो इस पे करने में किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। अब तुम्हारा यहाँ z minus four less than z minus two किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यह बात को तुमको करना है। तो x माइनस फोर का स्क्वायर वाई स्क्वायर और इधर x माइनस टू का स्क्वायर और वाई स्क्वायर, तो यहाँ x square minus eight x sixteen y square x square four x plus four y square, y square से वाई स्क्वायर कट गया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, माइनस फोर एक्स और वह उधर जाएगा तो यहाँ चार है, इस सोलह है, तो माइनस बारह यानी फोर एक्स इजकल टू यहाँ थ्री एक्स की वैल्यू तीन बटे चार, रियल जेड आपको यहाँ निकल जाएगा। अगला है रूट थ्री माइनस आई का, इसको हल करेंगे तो मल्टीपल में निकल जाएगा। ये भी वाला निकाल देंगे, ये भी निकाल देंगे, ये भी निकाल देंगे। अब यहाँ कॉस फाइव थीटा को डायरेक्ट प्रूफ करना है तो डायरेक्ट प्रूफ आराम से कर सकते हैं। कैसे, यह बात को तुमको जानने की आवश्यकता। तो यहाँ पर साइन कॉस फाइव थीटा को डायरेक्ट करना है तो यहाँ पर डायरेक्ट आइडेंटिटी को प्रूफ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये वाला सोलह, तो यहाँ तुम्हारे पास कैसे आ जाएगा, यह बात को क्लियर आराम से कर सकते हो। ये कॉस वाले का भी कर सकते हो। तो चूंकि आज हम लोग यहाँ तक ही करें, अब कल क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के बारे में बताएंगे। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। बाईस पेज तक तुम्हारा हो गया है। कहे कि।